नमस्कार दोस्तों, मैं भाषा और आप देख रहे हैं न्यूज़ क्लिक पर Khoj Khabar कार्यक्रम। कुछ चीजों को टिक कीजिए। आपको Taj Mahal से नफरत है, आपको लाल किले से नफरत है, कुतुब मीनार से भी आपको नफरत है, जामा मस्जिद ही नहीं हर मस्जिद और हर मजार से नफरत है, चर्चों से तो नफरत पुरानी है ही। डरिए नहीं, मैं यहाँ उनकी नफरती लिस्ट का पूरा का पूरा पाठ नहीं कर रही, बस बस इसे जोड़ रही हूं देश के गृह मंत्री अमित शाह जी और प्रधानमंत्री जी के भाषणों के साथ। बहुत खास बात है, ध्यान से सुनिए। 6 अप्रैल को, यानी जिस दिन भाजपा की स्थापना के 44 साल पूरे हो रहे थे, उस दिन गुजरात के राजकोट में उसी दिन हनुमान जयंती भी थी और हनुमान जी को याद करते हुए हमारे देश के गृह मंत्री अमित शाह जी ने बहुत खास बात कही। उन्होंने कहा, पहले विदेशी मेहमानों को Taj Mahal का रिप्लिका दिया जाता था, लेकिन अब गीता दी जाती है। और देखिए, ठीक उसी दिन प्रधानमंत्री Narendra Modi Ji ने क्या कहा? उन्होंने कहा कि हनुमान जी की तरह ही भाजपा के लिए सब कुछ करना संभव है। बात बहुत साफ है, वाकई भाजपा और भाजपा के अनुयायी सब कुछ संभव ही तो कर रहे हैं इस देश में। Modi Ji ने ऐलान कर दिया है कि 2024 का चुनाव वह जीत रहे हैं और उनकी धुन में धुन मचाते हुए, धुन मिलाते हुए मीडिया के धुरंधरों ने भी ऐलान करना शुरू कर दिया है। तमाम मीडिया घरानों में उनकी जीत का बिगुल बज रहा है। चाहे केरल से ए के एंटनी के बेटे भाजपा में शामिल हों या फिर आंध्र प्रदेश में जो पहले कांग्रेस के वहां के मुख्यमंत्री रहे किरण रेड्डी, वह भाजपा में शामिल हों। झटका कांग्रेस को कर्नाटक में लग रहा है और हम सब देख रहे हैं कि कर्नाटक में जहां चुनाव होने हैं, चुनाव की सरगर्मी बढ़ रही है और उसी के साथ-साथ कर्नाटक और पूरे देश में नफरत का कारोबार धड़ल्ले से चल निकला है। और Modi Ji, आप तो अपनी ताकत जानते ही हैं। जब आपने कहा कि सारे लोग हनुमान का अवतार ले लेंगे, तो मुझे लगता है बहुत पहले ही आपकी जो पसंदीदा ब्रिगेड है, जो देश भर में सक्रिय है, उसने पहले ही यह रूप अख्तियार कर लिया है। अब देखिए ना, असम के भाजपा के जो विधायक हैं रूप ज्योति कुर्मी, उन्होंने तो जो दांव खेला है वह बिल्कुल बाजी मारने वाला दांव है। उन्होंने सीधे सीधे प्रधानमंत्री नरेंद्र Modi Ji का दरवाजा खटखटाया और उन्होंने कहा कि वह Taj Mahal और कुतुब मीनार को, जी हां ध्यान से सुनिए उनकी बात, उन्होंने कहा कि वह Taj Mahal और कुतुब मीनार को गिराकर वहां एक मंदिर बनाने का काम शुरू करें, जिसके लिए वह अपनी एक साल की तनख्वाह, एक साल का वेतन खर्च करने को तैयार हैं।
যে Taj Mahal ভাঙি আৰু কুতুব মিনাৰ ভাঙি মইতো মাননীয় দেশৰ প্ৰধানমন্ত্ৰী নৰেন্দ্ৰ মোদী ডাঙৰীয়াক আহ্বান জনাম যে Taj Mahal ভাঙি আৰু কুতুব মিনাৰ ভাঙি তাতকৈ ডাঙৰ বিশ্ব সৰ্বতকৈ ধুনীয়া আৰু মন্দিৰ এটা তাত নিৰ্মাণ।
और देखिए यह विधायक महोदय, इनके ज्ञान चक्षु बिल्कुल खुले ही जा रहे हैं, एक के बाद एक रोज नया बयान दे रहे हैं और उन्हें पता है कि इन बयानों के जरिए उनकी और उनका बयान दिखाने वाले मीडिया घरानों की टीआरपी बढ़ती रहेगी। ये महज इत्तेफाक नहीं है कि जिस समय असम के ये विधायक इस तरह का बकवास अनर्गल प्रलाप कर रहे हैं, नफरत फैला रहे हैं और बता रहे हैं कि देश को सबसे पहले आज सिर्फ और सिर्फ मुगलों से मुक्ति चाहिए, जिस दिशा में भारत का तमाम सिलेबस बढ़ चुका है। हम सब जानते हैं कि किस तरह से किताबों से मुगलों के इतिहास को हटा दिया गया है और उसी क्रम में हम पाते हैं कि तमाम मीडिया घराने सुबह से शाम तक सिर्फ और सिर्फ Taj Mahal पर चर्चा कर रहे हैं। वे चर्चा कर रहे हैं और उसमें अपनी पूरी की पूरी डिबेट में ऐसे लोगों को बैठा रहे हैं जो कुछ भी कहने को उतारू हैं और उन्हें ये पॉलिटिकल मैंडेट मिला हुआ है। यह सब आखिर हो क्यों रहा है? यह सब किस डिजाइन के तहत हो रहा है और इसी समय क्यों ये सारा का सारा कोहराम मचा हुआ है कि अमित शाह जी से लेकर प्रधानमंत्री जी से लेकर नीचे विधायक और उसके बाद नीचे की पूरी की पूरी ब्रिगेड मुसलमानों, मुगलों, ताज, कुतुब मीनार, जामा मस्जिद, मजार सबको निशाने पे ले रही है। और तो और जो उत्तर प्रदेश के बांदा से वीडियो आया है, लगातार इस तरह के वीडियो आ रहे हैं, वे खुल के बता रहे हैं कि दाल में बहुत बड़ा काला घोला जा रहा है, पूरी की पूरी दाल को ही काला किया जा रहा है। वजह क्या है, आइए टटोलते हैं। दोस्तों, एक सीधा सवाल, कि जिस समय यह नफरत की आग देश भर में फैलाई जा रही है, सुनियोजित ढंग से लगाई जा रही है, उस समय हमारे देश का भविष्य कहाँ खड़ा है। इन आंकड़ों को ध्यान से देखिए, टटोलिए। ये आंकड़े बता रहे हैं कि कितने बड़े पैमाने पर हम, आप और हमारी चुनी हुई सरकारें देश के भविष्य के साथ खिलवाड़ कर रही हैं। भारत में छह महीने से लेकर तेईस महीने के शिशुओं, इन्फेंट्स के बीच भीषण रूप से भुखमरी बढ़ी है। 20 फीसदी शिशुओं, यानी हर 10 में से दो शिशु को 24 घंटे तक पूरा एक दिन सॉलिड खाना नहीं मिल रहा। इसमें जो ये सर्वे है, जिस सर्वे पर यह आधारित है, वह सरकारी सर्वे है। और यह जो पूरी की पूरी प्रवृत्ति है, इसे कहा जाता है ज़ीरो फ़ूड प्रिविलेंस रेट। ये बच्चे ज़ीरो फ़ूड कैटेगरी में आते हैं। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा कराए गए राष्ट्रीय स्वास्थ्य सर्वे के अध्ययन से पता चला कि देश में ज़ीरो फ़ूड एक जानलेवा चक्रव्यूह है, जिसमें बहुत बड़ी संख्या में हर दस में से दो बच्चा फंसा हुआ है। यह अध्ययन हमारे सामने आया Harvard school of public health के प्रोफेसर एस वी सुब्रमण्यम के नेतृत्व में जो अध्ययन किया गया उनके जरिए। उन्होंने कहा कि हमारे हिसाब से हर छह महीने से लेकर तेईस महीने के बीच के बच्चों को 24 घंटे तक बिना कुछ खिलाए नहीं रखा जाना चाहिए। और आपको यहाँ बता दूँ मैं कि ये जो पूरा अध्ययन है, यह 2016 और 2021 में जो राष्ट्रीय स्वास्थ्य सर्वे किया गया भारत सरकार द्वारा, उसमें एक सवाल पूछा जाता है कि पिछले 24 घंटे में आपने अपने शिशु को क्या ठोस या तरल पदार्थ खिलाया था? और आप जानकर हैरान होंगे, परेशान होंगे और होना भी चाहिए कि तकरीबन 60 लाख लोगों का जवाब था कुछ नहीं। यानी 60 लाख परिवार, 60 लाख लोग इस स्थिति में नहीं थे कि उनके घर में जो छोटा सा बच्चा है उसे वह कुछ भी खिला पाते। और इसमें उत्तर प्रदेश अव्वल नंबर पर है।
27.4 फीसदी है वहां पर यह zero food rate. Chhattisgarh, Jharkhand, Rajasthan, Assam, list बहुत लंबी है। और यहां पर यह जो शोध किया गया, इसने खतरे की घंटी बजाई है और कहा है कि देश को खाद्य नीतियों में तुरंत परिवर्तन करना चाहिए, प्रिसिशन इनटू फूड पॉलिसीज, नहीं तो जो भुखमरी है, जो हंगर है, वह जानलेवा दुष्चक्र में तब्दील हो जाएगा और देश के छोटे-छोटे नौनिहालों के भविष्य के साथ हम भीषण अपराध कर रहे होंगे। इसी का सीधा-सीधा संबंध देश में जो महंगाई आसमान छू रही है उससे भी जुड़ा हुआ है। हम सब जानते हैं, लगातार रिपोर्टें आ रही हैं कि किस तरह से देश में न सिर्फ भुखमरी बढ़ी है बल्कि कुपोषण भी बड़े पैमाने पर पसर रहा है। और आप देखिए, पिछले 10 सालों का जो लेखा जोखा आपको दिखाई दे रहा है वह साफ बता रहा है, आटा हो, चावल हो, दूध हो, सरसों का तेल हो, घी हो, रसोई हो, पेट्रोल डीजल की कीमत हो, इन सब में भीषण उछाल आया है। यानी देश का आम नागरिक सामान्य पौष्टिक खाने से महरूम हो रहा है। और लगातार इन सवालों पर चर्चा होने के बजाय चर्चा आप देखिए किन चीजों पर हो रही है। देश के विधायक, देश के सांसद Taj Mahal को लेकर परेशान हैं, वे परेशान हैं कुतुब मीनार को लेकर परेशान हैं, वे देश के भविष्य को लेकर, इन नौनिहालों के भविष्य को लेकर कतई परेशान नहीं हैं। हमारे देश के प्रधानमंत्री लगातार अपनी फिक्र को जाहिर करते रहते हैं। उनकी फिक्र है विपक्ष, उनकी फिक्र है विपक्ष और विपक्ष को दबाने के लिए जो करप्शन का पूरा का पूरा दांव चला जा रहा है। लेकिन देखिए कि इसी देश की संसद को जिस तरह से बहस से दूर रखा गया, वहां पर समय ही नहीं मिला, क्योंकि संसद को चलाना सरकार की जिम्मेदारी होती है। बुनियादी तौर पर यह सरकार का काम होता है, चुनी हुई सरकार का, कि वह संसद में कामकाज का माहौल रखे। और आप देखिए, लोकसभा का यह सत्र संभवतः 1952 के बाद ऐसा सत्र रहा जिसकी इतनी कम सिटिंग्स रहीं, महज 230 सिटिंग्स दर्ज की गईं, यानी कि कोई कामकाज नहीं हुआ। वजह बहुत साफ है। वजह प्रधानमंत्री जी के जो प्रिय उद्योगपति हैं गौतम अडानी जी, उनके ऊपर हिंडनबर्ग की जो रिपोर्ट आई है, जिसने बताया कि कितने बड़े पैमाने पर घोटाला हुआ है, कितने बड़े पैमाने पर शेल कंपनियों में पैसा लगा है, उस रिपोर्ट पर, गौतम अडानी जी पर विपक्ष एकजुट होकर जेपीसी चर्चा की मांग कर रहा था, जांच की मांग कर रहा था और उसकी मांग को सिरे से खारिज करते हुए Modi सरकार ने यह सत्र पूरा का पूरा स्वाहा कर दिया। पैसा किसका गया? हमारा और आपका। इस देश के भारतीय नागरिक ही पैसा देते हैं, तब देश की संसद चलती है। और वहां पर बुनियादी मुद्दों पर बहस होने के बजाय आप देखिए कि जिस तरह से पूरा का पूरा सत्र अडानी जी के नाम पर स्वाहा हुआ और उसके बाद हमने देखा कि एक के बाद एक अडानी जी के पक्ष में जिस तरह से अनगिनत फैसले हुए, उनकी बिजनेस डील हो रही हैं, यह देश ही नहीं पूरी की पूरी दुनिया भी देख रही है। और इसी बीच एक अहम काम जो हुआ कि कांग्रेस के नेतृत्व में विपक्ष का जो एका बना, जिसकी ताज़ा मिसाल जो तिरंगा मार्च निकाला उन्होंने, उसमें भी देखने को मिली। लेकिन समय संसद का और देश का खत्म हुआ। और दोस्तों, अंत में एक सीधा सवाल, जिस समय देश की अर्थव्यवस्था की हालत खराब है, तमाम जो बेसिक इंडस्ट्रीज हैं वहां पर ग्रोथ रेट निगेटिव जा रही है या स्थिर बनी हुई है, महंगाई चरम पर है, ऐसे में हमारे जैसे तमाम मीडिया संस्थान जो खबरें दिखा रहे हैं उनसे भी सरकार को परेशानी हो रही है। और इसी क्रम में आईटी नियमों में जो तब्दीली करके सरकार ने पीआईबी संस्था को नियुक्त किया कि वही तय करेगी कि केंद्र सरकार के कामकाज को लेकर जो फेक खबरें, जो गलत या भ्रामक खबरें कोट अनकोट आ रही हैं, उनकी सच्चाई क्या है, उन्हें कैसे रोका जा सकता है। सवाल बहुत सीधा सा है कि फेक खबरों की अगर हम बात करें तो भाजपा के आईटी सेल के प्रमुख अमित मालवीय, जो मुझे लगता है और हम सब जानते हैं, अनगिनत मामले हमारे सामने आए हैं कि फेक न्यूज़ के मामले में वे एक तरह से लीड करते हैं देश को। सिर्फ वही नहीं, ठीक इसी समय सुप्रीम कोर्ट ने भारतीय जनता पार्टी के नेता से कहा है कि वह माफी मांगे जिस तरह से उसने फर्जी खबर चलाकर तमिलनाडु, बिहार और झारखंड को लड़ाने की कोशिश की थी। यह सब तथ्य हमारे सामने हैं। ऐसे में सरकार का यह जो मूव है, सरकार का जो यह कदम है, जिसके बारे में एडिटर्स गिल्ड से लेकर तमाम संस्थाओं ने भीषण चिंता जाहिर की है। साफ-साफ शब्दों में कहा है कि दरअसल जो बचा कुचा मीडिया का एक हिस्सा है, जो सच दिखाने की कोशिश कर रहा है, उसका गला दबाने की कोशिश है, अभिव्यक्ति की आजादी को खत्म करने की कोशिश है। और शायद यही वजह है कि सारा विपक्ष जो एक तरफ तिरंगा यात्रा निकालता है, वही इस समय खुलकर बोल रहा है कि Modi Ji, आपको आज की तारीख में भी इतनी चिंता क्यों है? सारा का सारा मीडिया, सारे के सारे डिजिटल प्लेटफॉर्म्स अगर सिर्फ आपको दिखाएंगे तो देखने वाला कौन रहेगा? आप भी सोचिए Modi Ji. शुक्रिया।